जो परे बाहां कि से गल दें कि जो बाटी जम लेना चाहता है अने के लिए खास करके है कि जो विश्वास करने वाले में चीन होगा, वो मेरे नाम से उस्टात्माओं को निकालेंगे, अन्य अन्य भासा को बर्दान ट्रासपर होगी, सांपको उठालेंगे, अज़िए पराणा ना सगोस्ति पीजा तोने कुछ आने, नहीं होगा, लेकिन एक चीज़ याद रखना सांपको उठालेंगे, बत्यायों लेने के बाहarna, सांपक उठालेंगे, बती जांपको अगर मैं करना है, बाई चैंस, अगर साफ मेरे सामने आ भी जाएगा अगर हम प्राथना करने वोले बिक्ति हैं बटी जम ले चुके हैं तो वो साफ हमारा हानी नहीं पहुचाएगा समझ रहे कि नहीं लेकि जान भूजी के साफ को नहीं पोखड़ना है क्योंकि जान भूजी के देखो जान भी लिखा है बच्चन में भी लिखा है कि मुली सिर्फ परोठी सा नहीं परमीशर कहारे का बच्चन सजी भी तरह ऐसा या सलेलूएगी नहीं तो अब साफ को खाने को बेने भागा कि आप जाकर साफ ही पकड़ लेना किसी घर में साफ भुज़त करने भाई नहीं तो बटी जम ले चुका साफ पकड़ लूगा पकड़ा लूगो गई लूगो फिर कोई को रचाएगा जान भूज के गल्ती नहीं करना आने जाने में अगर पकड़े लिए अने जाने में साफ आपके सामने आ गया वो आपका हानी नहीं पहुचा सकता है क्योंकि आपके साथ परमेशर का तूट रहते हैं सब लहाल है समझ रहे कि नहीं तो ये बात पर ध्यार रगना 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 और आपने प्रात्रा करके पी लिया आपके उपर जहर असर नहीं करेगा समझ रहे कि नहीं आपके अंदर जहर असर नहीं करेगा कब नहीं करेगा जब तो प्रात्रा करके पी लिए क्योंकि आपको नहीं पता उसमें जहर है लेकि अन जाने में पी होगे बिमारों पर हाथ रखेंगे और बिमार चंगे हो जाएंगे, समझ रहे कि नहीं, उसके आगे का लिखा है तोड़ा तो देख तो, दुष्ट आत्माओं को निकालेंगे और आगे पड़ों पूरा बच्चा निसमने लिखेंगे। जो बटी जम ले चुका है और जो लेने वाला है, बटी जम लेने वाले लोग, बटी जम ले चुके लोग, आपको परूद बनाई शुके ना, पता है क्यों, अब जहां जाओ, तो वहां तो मैं तो मैं तनी जाओंगे, आप जाओगे, मैं चाहता हूँ कि मेरे बच्चे जहा जाएं और जिसको प्रहात रखे वो भी चंगे हो जाएं मैं यह चाहता हूँ जो बटी जम ले ले उसके अंदर यह पावर आज़ा आज मैं पावर डावन को आपके अंदर एश्यों आप चाहिए के लिए आप जाओगे कोई बिमार बटी जम ले लोग उनके लिए मैं खास करके और मेटिंग रखूँगा जल्दी से मेटिंग रखूँगा और उनको इस पैसली में तेल दूँगा अपने पास से उन्हें बताओंगा किस परकार की प्रातना करने से दुश्टातमा निकलेगे किस परकार की प्रातना करने से बिमारी आ जाएंगे, किस परकार की प्रातना करने से धंका असिस आएंगे, किस परकार की प्रातना करने से हमारा काम आगे बढ़ेगा, किस परकार की प्रातना करने से हम उपर में जाएंगे इस विए प्रटी जो पर टीजम लेचिक लिए को अधिक रखोंगा और उनके साथ पैठ के अम ये बच्छन सेर करेंगे वासी स्पाइब शुका नामें समझ रेक ने मठीयट ऐस कोड़ो खुड़ा मतिया थाइस के वनिज और पीश क्या लिखा का चली से पड़े हैं यह हलिली यह हाले मतिय थाइस का उनने स्थोड़ा इस विश्वी इस निए तुम जाओ सब जाओ लोगों को चेला बनाओ और शुरिष्ट्री के लोगों को चे आप उधार पने के लिए रेड़ी हो, किसका उधार होगा, जो कोई बटी जम लेगा, जो अपना चीवन प्रभुपती देगा, आज उसका उधार हो जाएगा इस अमें, और जब उसका उधार होगा नो, तो अभी इस साइड में लिखा हुआ कि नहीं, लेकिन जब आज हम प आज आज होगा, आज जो कुछ लिखोगे, वह लिखा जाएगा, समझ रहे कि नहीं, अगर आप अच्छा करोगा, अच्छा मिलेगा, बुरा करोगे तो बुरा मिलेगा, सब बलहाले में, लेकिन परमेश्वर आपको कब असिस देता है, किन लोगों को वर्दान देता है, क पावर आता है, लेकिन इसके साथ साथ, जो बिक्ती दाना दस्मास देता है, उसका घर में, कभी कंगाल पन नहीं आएगा, जो बिक्ती दस्मास देता है, चर्च कंगाल पन नहीं देखे रहे हैं, कभी कंगाल पन नहीं देखे रहे हैं, कता है कि सारे दस्मास मेरे भंडार के खोल कर तुम्हारे उपर आसीज के अपरमपार बारिष करता हो कि नहीं क्योंकि परमेशोड चाहिलेंज देता है जदि तुम दान पस्वास दोगे मैं तेरे घर में इतना आसीज दूगा कि तुम्हें रखने के लिए जगे भी नहीं अब पड़ोंपला की पत्री में कह लिए अगर तुम ऐसा करते हो तो मैं आकास के खोल कर तुम्हारे उपर आसीज के अपरमपार बारिष करूँगा समझ रेगे लिए अगर आपका बच्चा नहीं वह ख्यां से सुनेगे मेरे बच्चा के लिए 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 नास करने वालों के ऐसा घुड़काऊंगा अगर आपका बच्चा नास हो जाता है मतलब बच्चा रुपता है मर जाता है या बच्चा होता है डेट कर जाता है या बच्चा टिकता है तो सेतान तुम्हें तंग कर देता है अगर तुम आज से बफादारी के साथ इमादारी के साथ दासुमास दोगे दान दोगे अप तुम्हारे भूमि को पंख निस्ट नहीं करेगा कर दिरा भल पेड कर सांए और संदयर्ट फ्ल थिर पेड केपन कर सबसे होगा अगर आपके पेट में बचाएगा, वो मरेगा नहीं हो, फलेगा इश्यो मसी के नहीं हो, अगर दसमास देने हो ले बेक्ति हो तो, आप समझ रहे कि नहीं, जितने बेक्ति दान करता है चर्च के अंदर, दसमास देता है, वो करता है परमिशु का तो उन्हें बढ़ाता जात है, बढ़ाता जाता है, बढ़ाता जाता है, और उस बेक्ति का घर में किसी परकार का कमी नहीं होता है, सब लहाले लेगा, वो देर होता है, लेकिन अंधेर नहीं होता है, देर होगा, लेकिन बेश्ट मिलेगा, समझ रहे कि नहीं, हो सकता है कि एक साल नहीं मिला, छे मिना में नहीं मिला झाली लुए लोिया मैं आप परत्या महने करें झाले सब्सक्राइभ नंदे करीम करें ते přेच्टे में यह में जलुके अंदे Professor गारे 900 आरे hack करने कि अधैने में क्यांगा हुआ अन्यक्र आफ। पूरा गर के मटका बरा पुरा पूरा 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 पर लो और वो मठ्ड का तेल से भरने लगा भरने लगा फरने लगा पूरा घर के मठ्ड का बरा पूरा पड़्ोशी से अगर उन्हें शार deta ही नहीं और के तुम और भॉणत का बचा भी नगी तब जैकर दोंगे जब तक आपको आपको परमेश्यूर के सामने वफदार होगे, दुनिया के कोई ठाकत आपको रोक नहीं सकती है, वो देगा ही देगा, आप जितने काम में हाथ लगाओगे, सफल होगा, बेट में बच्चा रुकेगा, मरेगा नहीं फ़लेगा, और बच्चे के साथ मेरे पास गवाही लेकर करेंगे, बोलो, आमें, कितने लोग दान देने के रेड़े हो, हम बफदारी के साथ हर महीने दान दिया करेंगे, और बफदारी से हम परमेश्यू को सवा करेंगे, कता जदि तू मेरे सामने इमांदार रहे, कि मैं ते अंधा नहीं हूँ, कि तू इमांदारी से काम करेगा और मैं तुम्हें दिखूंगा नहीं। परमूश्ड कहता मैं बहरा नहीं है। कि तुम्हें इमाधरी इसके शर्वा मैं आप सुनूाँगई। जडित तुम्हें लिए व्णाय को सुनूभी। ज़नी जिकिता हूँ। मैं भी तेरे लिए वफादार रहए। अधर रात को फुकारेगा मैं तुरे लिए उपाई करूँगा, सब लहाले लिए परमिशन का मैं उपाई करने वाला परमिशन समझ रहे हैं कि ने, तो हम सबसे पहले अपना दान को निकालेंगे अपने भेंट को भूएंगे, उसके बाद हम बटी जम देंगे, उसके बदे प्राफन को लेरी हो जाए अपने हम दान को निकालें, आजब खुदा के घर में पहले दान करेंगे और उसके बाद हम अपने आसिश को खुदा से माँगे अपने दान को ठाएंगे वलिंट कियर जो भेंट लेने वाली हैं देर ना करें मैटा दोड़ के जाओ क्योंकि दूर दूर से लो से लो समय से प्राथना चुटे करना है अपना भेंट को ठाओ और हम बिद्थ के लिए गीद गांगे एक अरात्मा करें हलिलोया बजाएं-बजाएं-बजाएं-थांक्यो चीजस बजाने में कितर चलेंगे ए transcriptिजस हलेलोया वहां भिद्थ के लिए बजाएंगर तेरे हाथों लेने वाला नहीं देने वाला बनाई का हाथ तेरे हाथों को ठालो और मन को शांस रखो आखिया बंद करो और बबुलो परमिश्वर आसर देने वाला बनो किसी के सामने हाथ भलाने वाला ना बनो तुम मुझे इतना दे कि मैं कलीष्यां के हर जुडते पूरी कर पाऊ अपने लोगों का हर जुद्धे पुरी करपाओं अपने घर के जुद्धे पुरी करपाओं अपना जुरुते पुरी करपाओं अपना जुरुते पुरी करपाओं अपना जुरुते पुरी करपाओं अपना जुरुते पुरुते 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 तेरे हातों को वो देने वाला बनाएका जो वाजी यहोबा कहता है यदि चिती लगा के सुने तो जो वाजी यहोबा कहता है यदि चिती लगा के सुने तो इन वची यहोबा कहता है यदि चिती लगा के सुने तो इन वचीनों के चले ने का इन वचीनों के चले ने का ये फल तू पाएगा तेरे हातों को प्रूलो, थाद हुपसाद, थाद kijवाओना रूसे तेरे हाथों को वो लेने वाला नहीं, लेने वाला बनाएगा वो ये मति सोची न कि खुदा का हात छोटा है जो बन सकती से ना हो वो रूसे होता है तु अकेला ही युद में लाधों को गिराएगा तेरे हातों को बलो देडे वाला बनाएगा तेरे वाला बनाएगा तोड़े वाला बनाएगा, देने वाला बनाएगा सारे दस्वास बदारो में यह आगे समुखलाओ सारे दस्वास बदारो में यह हो आगे समुखलाओ मैं तेरे घर को बनाओंगा, मेरे घर को तुम्हा बनाओंगे सारे दस्वास बदारो में यह आगे समुखलाओ सारे दस्वास बदारो में यह आगे समुखलाओ सारे दस्वास बदारो में यह आगे समुखलाओ ऑजने के गर गजय कि आपने तो अपर कश्च आपने मेरे घर को तका नाँ को तेरी हर लुपी मिली है मुझे येस्टू के ना मुझे आता कुछ पूठा के और एक साथ उधार मिला है मुझे येस्टू के ना मुझे बदार के लाव भुझे, येरे सुके नाव भुझे जोड से हलेलुया बोल के बैठ जाओं पांच मेंट के लिए जली से अलेलुया अब हम बचन पड़ेंगे प्रभ भोज के बारे में कि प्रभ भोज क्या चीज होता है प्रभ भोज का बचन निकाल ले पहला करूंतिया गार उसका तेईज और मेरे साथ वचन पड़ेंगे और प्रभ भोज ने लेना है अगर आप बची जम नहीं लिए हो तो वो रोटी नहीं लेना मेरे दोस्त को पी दे दो तो हम नहीं दे सके हैं क्योंकि जो मेरे बेटा का इसा है वो बेटा को मिलेगा जो दोस्त का है वो दोस्त को मिलेगा समझ रहे कि नहीं इसलिए जो बटी जम ले चुके हैं वो रियली खुदा का बेटा है आमें आप रियली खुदा का बेटे हो और जिनल समझ रहे कि नहीं आपको जो कहोगे वोज देगा वो आपका हग कर लेने का लड़के लो प्रेम से ले लो आज देखो इससाल लने के कि लेए बच्चा क्या करतां लाठी उठा लेते देबो लेकिन हमें डंका नहीं खाना है अमें बच्चन उठा लेना है जदि हम प्रात्ना करके बच्रो बात्र के साथ मांगेंगे तो मिल जाएगा आमें समझ रहे कि निए तो परमेशोर जिस रो अप पकड़वानी के समे पकड़वाया गया उससे पहले परमेशों ने अपने चेलों को साथ भोज कि और भोज करके सिखा कर चले गया कि हमें यह काम सदा क्लिए करते रहना है कब तक जब तक परमेशों का दूसरा अंगमा ना हो जाए सब बला हाले लिए हां क्या लिखा हूं मेरे याद में यही किय कर आगे के लिखा इसी ती से उसने प्यारी के पिछे को डो भी लिया और कहाँ यह कटोर मेरे लहो में नई बाचा है जब कभी पीओ तु मेरे आसमन के लिए यही किया करो क्योंकि जब कभी तुम यह रोटी खाते और इस कंटोरे में से पीते हो तो प्रभु के मिर्ट को जब तक वो ना आए परचार करते हो के मिर्ट को जब तक प्रमिश्व आना जाये दूसरा आगमन ना हो जाये दुसरा आंगर तब तक पर चार करते रहो प्रभ भोज लेते रहो बदलते की मैं बता दूँर वहां जब बहाँ गयो कि ऑर जब तब तक हमारा पूरा छटकारा नहीं होगा उस दिन तक हमें पूरे तरीका से पवित्र हो जाना है परमिश्य का आगवार काने से पहले कि जब तक हम पूरे तरीका से पवित्र नहीं होते हैं तब तक हमारा जीवन में प्रॉलम रहेगा और जब हम पूरे तरीका से पवित्र हो जाएंगे तो आएगा तो देर ना करेगा पहला रेप्चर में उठालिये जाएंगे सब बलभा ले लिए लिए तो हम रेडी रहे हैं तो उसका कि हम जब तक आना जाया य। यह काम करते रहे Project प्रभू भोज लेना पेट बरना नहीं होता है कि प्रभू भोज लेते हैं और खहा लेते हो गया तरहां कियमती है कि यादकर農ा कि परमिश्य निई एो फैयरम淯 हम ले लगार्प ग्रमिशुर परमिश्य नहीं करेoni हैm हाले लिए जो बिक्ति परमेशोर के मौत को याद कर लेता है वो बिक्ति पाप करी नहीं सकता है क्योंकि वाइबर लिका है उसने सारे गुना और अपरादों को अपने उपर उठा लेके गया है उसने कुरुष पर चढ़ा दिया है जो कोई कुरुष के तरफ देखता है जो मेरा बोज उठाया है उसका नाम येशु है अलेलुए आपका बोज उठाने वाले का नाम क्या है येशु समझ रेके नहीं दुनिया के गुनाहों को अपने आपको अपने उपर लाद लिया उस दिन की याद करो कि जब येशु मसीख के पास दुनिया के सारे पाप जा का इतन जगे परमिश्व ने वहाँ पर कुरूज पिलट का हुए कहा परमिश्वर तुने मुझे क्यों चोड़ दिया बता है डरता था कि दुनिया का पाप उठा कि हम पापी नहीं हो जाए इसलिए डरता था कि कही ऐसा था कि दुनिया का पाप मेरे अंदर आए हम भी पापी हो जाए लेकि वह धरता था और जब दुनिया के पाप उसको उपर जाता था वह चीखता था चिलाता था दर्द होता था मारता था टेक करता था दुनिया का पाप और जब दुनिया का सारे पाप को अपनो पर लाद लिया उसने कहा अब सब कुछ पूरा हो आ लेगे सबसी क्या हुआ मतलब हमने सारे दुनीय के पापकू अपनों पर लाद लिया अब मैने जिन से जा सकता हूँ और तब рядust अपने प्राम को हुदा के हाथों में सुंप दिया और कहा कि परमेशूर मैं अपने आत्मा तर्य याथँ में सौंपता हूँ और अपने अपराण को त्याग दिया सब लहालेली परमेशूर इसलिए किया मैं आप बताना चाहता हूं कि परमेशूर आपसे प्यार करता है परमश्र करता है, मेरे बेटा बेटी, मैंने एक बार तोरे गुनाय अपराद पाप को छ्णा करके उठा लिया है, लेकिन फिर से पाप को मत करना, ने तो जितने बार तुम पाप करते हो, उतने बार परमश्र के लहुँ मौँ बहाते हो, एक बिकति आगर आप प्रभू को ज टोड ना दे कि मेरे को तकलीव हो रहा है प्रमीश्र आपके लिए रोता है कि लिखता है कि मेरे बेटा कब ग़ल्ती गुणा करना छोड़ देता कि मेरे को जो ब्लॉट गिर रहा है यह बंद हो जाता लेकिन आपको पता ना चाहता है मेरे भाई बनो आज परमेशर के बच्चो अपने हाथ को ठाकर अपने पापा से माफी मांग लो कि परमेशर में तो गुना कर चुका हूँ मैं तो पाप कर चुका हूँ अपराद कर चुका हूँ लेकिन परमेशर आज हम तेरे सामने समरपन करते हैं कि तू एक बार और मेरे कंबद रहें जो तू कहेगा वह करूगा कंबने हाथ को ठांगे प्रमिछु इस प्रहत्नाम कर देखिए पिता इशू जितने लोग अपने गुना को च्छा मांग रहे हैं इनके गलती हो का माप मिल जाए इशू मस्री के सामा के नामें बोलो आमें इसलिए जो कोई अनुचित रिती से प्रभू की रोटी खाए या उसके कटोरे में से पिए वह प्रभू के दें और लहू का अपरादी ठेरेगा गलत तरीका से मतलब आपने जीवन प्रभू को नहीं दिया बट्टी जम नहीं लिए हो तो रोटी खाने अधिकार आपको नहीं है अगर लिए हो सौक से एक नहीं चार्चर खाओगे कोई बात नहीं बले बले हालेलिया समझ रहे कि नहीं कि इसको रोटी चाहिए येशु नहीं का जीवन का रोटी मैं हूं जीवन का जल मैं हूं समझ रहे कि नहीं मतलब जो येशु को जान गया और ना कभी भूखा होगा, ना कभी प्यासे होगा, परमिश्य कहा जितने येश्य को जानगे, तुम कभी तुकडे कभी खारी नहीं होने, ऐसे नहीं करें, दे दे मरे को येश्य के नाम पर दसरे पर कहीं नहीं मांगोगे, येश्य के लोग चंदा नहीं मांगतें किसी से, म हमने लोगों को घर बसाते हैं लेकि नहीं पर भान कर रखाया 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 गुस्टा नहीं करना इस नहीं नहीं करना कि दो लोगा आते हैं चर्च को ढंका कर चले जाते हैं चरज के पचास लोग चुप हो जाते हैं क्योंकि प्रभु ने कहा hai तो चुप रहो, क्यょंकि लडाई ठेरा नहीं ए लडाई तो मेरा है अलेलुई आ का नहीं है लडाई तो आपका बापका है जंग आपका नहीं है जंग आपका बापका है बोल एगा लिए परमिश्वर के सामने चुप रहे नहीं सब कुछ में पूरा करके तो तो आमें आप बेश्ट लोगों बेश्ट लोगों न करेपरिवा किसी गली की वह रखे दबर के अरपल का खबर के जिद्दा परमिश्वर बुल आमें आगे का लिखा है इसलीए मनुस्क अपने आपको जाच ले privately बहनों और मेरे बचे अपने आपको जाचो और इसी रिती से इस रोटी में से खाएं और इस को टोरे में से पिये क्योंकि जो खाते पीते समय प्रभू के दें को न पाचाने वो इस खाने और पीने सकते हैं थाते पीटे समय प्रभु कारी को न भाय जाजेगा वह अपने उपर डंड लाले का समझे इसाण करां बोलो इसाण तुम में बहुत से निरुबल और रोगी है और बहुत से निरुबल और रोगी और बहुत से सोग है विश्वास में आने के बाद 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 पाप में जाने के बाद बाद मेरा परमिशन नो पाप का परमिशन हो रही है परमिशन कि पता का का मैं पवीतर हूँ और तुम भी क्या बना तो मैं तुम्हारे इंदर आया जया करूंगर अगर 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 अग सिधी सिधी से सुधर जाओ मांग लोगा सुधर जाओ अ प्राकाले देता है थोरी करेगा तो चौराय नहीं चरएक लेकिन तो प्राफना करें तों दाद हो। तु बिश्वास के साथ जल ना कोई है तु नहीं कुर्क खोदस को हैं इतना दूंगा परमिशूर मेरा बास देके तक क्या नहीं ह음 नहीं होए तुक्ड़ो पिर धिखारी था नहीं हम पित्व्छामीומी नहीं ह焦 दूब है तो नाम सुनते हैं दिल खुस हो जाते हैं सकल तो बात की देख लेगा है कि ने कितने नाम जानते हो सब जानते हैं एक आदमी बताओ क्या नाम प्यार से में मेरा नाम को प्यार से नाम आप राज कुमार के चैना भी तो राज कुमार है आपके पास क्या कम्य है जिसके पास प्रभू है उसका पास कुछ कमे राज परमिशुर का सुनो परमिशुर के बच्चर में लिखा मैं राजाओं का राजा हूँ और प्रभू का राजा कोन है हम लोग और हमारा राजा कोन है परमिशुर सेतान के थोड़ी राजा है परमिशुर तो हमी लोग का राजा है हम राजा है हमारा राजाओं का राजा मतलब हम कभी गरीब नहीं हो सकते हैं, हालेलूया, समझ रहे कि नहीं, तो हम परमिश्वर के लोग हैं, आप क्या हो बचो, बो राजा के बेटे हैं, है कि नहीं, तो आप तो भी किसी चीज़ का घटी नहीं होगा, बचा चाहिए, मांग लो, घर चाहिए, मांग लो, ले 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 ये शुको नाम में मैं स्वारिक से आसी से तुम्हारे उपर रिलीज करता हूं जितने ने खुदा कर नाम लिया उतने ने नीचे नहीं उपर के तरफ बढ़ते गया इस वाले लोग है अपने हाथ लिटाओ और हम प्रभोज लेंगे प्रभोज के डबा मेरे पास ले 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 आप लोग लिए इसमें तो प्रभोज वाल नहीं है इसमें ध्यार रखना आपने बच्चे हो तो उसे ना देना पिताईश्यू के नाम में मैं प्रात्मा करता हूं परमीश्वार इस रोटी को इस रज़ को तुवासी दे हैं प्रिथी पर अब जाने वल प्रभोज लेने जा रहा है परमीश्व जितने तेरे बीटा-बीटी आज रोट खाएंगे उनके पाप अपर रात दुनात छामा हो जाएगा और एक नया ची मज़े है ताकि अगले महीं नहीं में मैं पेठें परमीश्यू पर गुड़नी जूतर इश्वार इश्वार इस से प्रभो बूज कही और विटा अपना हाँसाओ लुटाओ कर विदे अपना है सामार एपी रहे है। तेरा बदन दरा अपने होई तेरी लोग को हम पी रहे हैं तेरा बदन बदन का रहे हैं पिता इश्यू के नाम है जितने लोग बद्धिस्मा ले चुके हैं और प्रभुभुज नेंगे वह सब आसे सित होंगा इश्यू के नाम है आमें जो आज बटी जम लिया हैं उनको भी प्रभुभुज ने पूछ के और सब को जो प्रभुज घुमाओ और तुम गीत गाओ गीत गाओ तुम को घुमाओ तेरा बदन देख्वार हैं तेरे लोग को हम पी रहा हैं तेरा बदन बदन का रहे हैं तेरे लोग को हम पी रहें ये सुपी रोठी आगर लहो जो पीता हैं पीता जो पाक लहो आत्विक जीता हैं मेरे खातर तो हुआ कुरबान रहें मेरे खातर तो हुआ कुरबान रहें मेरे खातर तो हुआ कुरबान रहें तेरे लोग से हम जी रहें तेरा बदन बदन का रहें तेरे लोग को हम पी रहें तेरा बदन बदन से खा रहें तेरे लोग को हम पी रहें विशु की रोटी आगर लहो जो पीता है जीवन की रोची अगर लहो जो पीता है पीता जो पाक लहो आत्विक जीता हैं तु मेरे खातिर तु हो ला कुर्वान रहें मेरे खातिर तु हो ला कुर्वान रहें तेरे लोग से हम जी रहें तेरा बद बद दिखा रहें तेरे लोग को हम पे रहें तेरा बद तर्क जो लाग जो लाग अधिन जा उथ जा, उथ जा, उथ जा ये शो नांग चे उथ जा नांग चे उथ जा, नांग चे उथ जा लो याँ हैं जमधार्व शोल खुद पर इस प्राइब एफ ठेलाज सा ही और एफ ठटानं कि हुद्ट यह है ने फिरे टोट सो बनुर्ट अब आचका है दर्द अब दर्द अब दर्द का अधिस्वार्ट ना सालरा सालरा अधर जाए अभी इदर प्रभोज नहीं ला इने प्रभोज हो अधि सर पर में पुरा एक तो लहो आत्मिक जीता है तू मेरे खातिर तू हो या कुर्वान रे तू मेरे खातिर तू हो या कुर्वान रे तेरे लहो उसे हम जी रहें तेरा बदन बदन गा रहें तेरे लहोगो हम पियड़ तेरा बदन गात्तां रत्ता है नगरी परिवाह किसी गले किसी कि से अभा जाते ह डाव येश्व, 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 मेरा खुदा है, जिता खुदा है, करे फिकर वो आने वाले कल की करे फिकर वो आने वाले कल की सुना, सुना, जूसका जिए फिकाव, फाइफ, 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 आजे वेट और का तोर का जिता बात शुना, जिता खुदा है, अछे बहुतने, हो आने वाले की अजिए करे वाद के ने बहुतने, है करे लılar की दोर के लाएफ, और जोड़के ओल सीं में आट जिए चरुदा, तोर का पिक कमि मेरा खुदा है जिन्दा खुदा है देखो तेरे को सता पैसे ने कर लिया है नहां जो खिने दिता है हाथ इतने उठता है हाथ में उठता है दोना हाथ में उठता है दोना का पैर काम नहीं करता है मेरा ऐसे हाथ कर ये वाला पिता इशुलिश के मदब रहे ठालीलिया ठाइट कर हाथ निचे कर उठाथ वाँ ये शुमेरा बड़े बड़े काम करेता ये शुमेरा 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 बड़े काम करेता जिन्दा कुदा के मैं भी मर्द हूं। मर्द को सिकाज कर ने आ जाती है। अगर वो दारूपिता है। तु उनकी लिए कितने उपवास रखी है अपने पती के लिए। कि मैं उपवास रखती हूँ मेरे पती किना साखाता। कितने घंटा बेट के पती किना दुआ करती है। प्रवभू के लिए प्राथना करना तेरे पती अपने आप बदल जाएगा समझ रहे हैं ने सुनो परमिश्र का राजा के मन यहावा के बसमें इसके बसमें यहावा के मतलब हार एक मिक्ति का मन दिल दिमाग गुद्धि ग्यान सब परमिश्र का हाथ में वो जिदर चाहेगा उदर मूर देगा हाले लिए जिता बत कर तेरे बंदी आसना सबक्त हो जाएगा